ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। बहुत सारे घर में जातकों के साथ इस तरह की सिचुएशन होती है कि उनके जीवन में कुछ भी बेहतर नहीं घटित होता है। बहुत दिनों से, बहुत सालों से मेहनत कर रहे हैं, लेकिन उसके बाद भी उनके घर की स्थिति सही नहीं हो रही हो रही है। उनसे नीचे, उनसे कम वो लोग बहुत आगे तक जा रहे हैं, लेकिन हमारे घर में न जाने क्यों क्या ऐसी स्थितियाँ हैं कि चीज़ें ख़राब होती है। दूसरा यह भी कारण है कि घर के लोगों में बहुत अनबन बनी रहती है। तीसरा है कि कोई व्यक्ति घर में होता है जो इतना अपनी चलाता है चीज़ों को लेकर, अकल है नहीं, लेकिन उस घर को इस तरह से वो चलाना चाह रहा है कि सब जैसे उन्हें सब कुछ चीज़ें आती हैं और वहाँ से चीज़ें ख़राब हो जाती है। घर में कई बार ऐसी सिचुएशन भी बहुत से जातकों के यहाँ देखी है कि उनके घर में अनायास ही कोई ना कोई घटनाएँ घटित होती रहती है। जैसे मान लीजिए कोई दुर्घटना हो गई, कोई विवाद हो गया, कोई ना कोई इस तरह का खर्च आ गया, कोई धोखाधड़ी हो गई, आग से हानि हो गई, मतलब नुकसान किसी भी चीज़ से कभी भी उनके यहाँ आते ही रहता है। यह सभी परिस्थितियाँ सामान्य स्थितियों में मैं नहीं कह रहा हूँ कि ये सामान्य रूप से छोटा मोटा नुकसान हमेशा होता रहे, लेकिन यह तो बहुत ज़्यादा ही हद तक हमें परेशान कर रहा है। मैं फिर कह रहा हूँ कि ये जितनी सारी स्थितियाँ मैंने आपके साथ साझा की कि कर रहा हूँ, ये सामान्य परिस्थितियों में कर रहा हूँ। और अगर जो परिस्थितियाँ मैं आपको बता रहा हूँ या आपसे जुड़ी हुई है, जिसमें आप इंक्लूड हो या आपके साथ ऐसा हो रहा है, आपके आसपास किसी व्यक्ति के साथ इस तरह की चीज़ें हो रही है, तो यह वीडियो आपको पूरा देखना चाहिए, क्योंकि यह परेशानी तो मेरा बताने का उद्देश्य था ही सही जिससे आप समझ पाए, लेकिन समाधान सबसे बड़ी बात होती है कि यह परेशानी बहुत महीनों से, कई बार पीढ़ियों तक चलती है और व्यक्ति उन्हें समझ नहीं पाता है और बस उन हालातों में गुथ जाता है और वो निकल नहीं पाता है, बहुत परेशान हो जाता है, बहुत हताश हो जाता है, निराश हो जाता है, बहुत बार चीज़ें ख़राब हो जाती है। ऐसी परिस्थिति अगर किसी भी जातक के साथ है तो मूल रूप से उसे अपने घर में नियमित रामायण का पाठ करना शुरू करना चाहिए। अब मैं ये बात क्यों कह रहा हूँ रामायण का पाठ करने की, जहाँ रामायण का पाठ होता है वहाँ दरिद्रता का नाश होता है। दरअसल घर में बहुत ज़्यादा नकारात्मकता होने की वजह से बहुत ज़्यादा नेगेटिव वाइब्रेशन हमारे घर में हो जाता है। तो रामायण का पाठ करने से, बजरंग बाण का पाठ करने से, हनुमान चालीसा का पाठ करने से, हनुमान चालीसा और बजरंग बाण के पाठ से भी ज़्यादा इफेक्टिव परिणाम जो मिलता है वो रामायण का पाठ करने से। तो रामायण को पढ़ना शुरू करें अपने घर में, नियमित रूप से पढ़ना शुरू करें। अब जब आप रामायण पढ़ेंगे तो भगवान हनुमान जी महाराज उसे श्रवण करने आते हैं, और जब हनुमान जी महाराज श्रवण करने जिस घर में आते हैं तो वहाँ पर बहुत सारी परेशानियाँ स्वाभाविक रूप से ख़त्म हो जाती है। ये बहुत, मैं खुद अपने निजी तौर पर भी ये प्रयोग करता हूँ, रामायण का पाठ करता हूँ नियमित रूप से, तो यह बहुत बड़ा आपके साथ अनुभव साझा कर रहा हूँ मैं। तो ये हमेशा देखना, सात दिन, दस दिन, ग्यारह दिन, पंद्रह दिन, आपको एक महीने के भीतर अपने घर में बहुत से बदलाव देखने को मिलेगा। पर नियमित धूप अगरबत्ती लगाकर श्रद्धापूर्वक आप रामायण को पढ़ना शुरू करें। दूसरा प्रयोग है कि जो भी जातक इस तरह के फेर में उलझे हुए हैं, आर्थिक फेर में उलझे हो, पारिवारिक फेर फेर में उलझे हो, महिलाओं के तम प्रकार की परेशानियां होती हैं महिलाओं को अपनी, इस तरह के किसी भी फेर में अगर वो उलझे उलझे हुए हैं तो हर अमावस्या और पूर्णिमा को अपने घर में भगवान सत्यनारायण की कथा अनिवार्य रूप से कराएं, क्योंकि इस कलयुग के जो देवता है भगवान सत्यनारायण ही है। तो अगर आप उनकी कथा, पूजा अर्चना करेंगे तो मैं आपसे वादा करता हूँ कि बहुत जल्द आपके जीवन में एक सकारात्मक बदलाव देखने को मिलेगा। तो सत्यनारायण की कथा आपको अमावस्या और पूर्णिमा अनिवार्य रूप से करना ही चाहिए। तीसरा प्रयोग है कि अगर आपने मंत्र नहीं लिया है, मंत्र जप नहीं किया है, मंत्र जप नहीं है आपके पास, तो ज़रूर मंत्र जप करें। और अगर आप पुरुष हैं तो महिलाओं का विशेष सम्मान करें, महिलाओं से बदतमीजी से बात ना करें, उनसे बहुत सलीके से पेश आएँ, क्योंकि इस कलयुग में जहाँ पर महिलाओं का सम्मान होता है, पूजा होती है, वहाँ ईश्वर का वास होता है। अगर अच्छा लगा हो ये वीडियो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय।